हे सेल्स, कैसे हो आप सब? I hope सब बहुत मस्त होंगे, सबकी पढ़ाई भी काफ़ी मस्त चल रही होगी। मैं हूं आपकी अपनी Khushboo ma'am, biology master teacher at Vedantu. तो भाई आपका आज का जो सेशन है ना, वो मेरे उन प्यारे बच्चों के लिए है जिनको ये लगता है कि भाई what if I fail in pre boards exam. तो भाई ये नौबत तब आएगी ना जब पढ़ाई नहीं करोगे, ठीक है। तो ये नौबत सिर्फ तब आती है जब पढ़ाई नहीं करोगे। अब उनके मन में एक क्वेश्चन और आ जाता है कि डज या do pre boards marks matters, या प्री बोर्ड के मार्क्स मैटर करते हैं कि नहीं करते हैं, ठीक है। और प्री बोर्ड्स में अगर हम फेल हो गए तो क्या कॉन्सिक्वेंसेस रहेंगे, ठीक है। तो ये मेरे उन प्यारे बच्चों के लिए जिनको थोड़ा सा अपने ऊपर बिलीव नहीं है। तो मैं आपको सबसे पहले तो बोलूँगी यही चीज़ कि कीप बिलीविंग योरसेल्फ, ठीक है। प्री बोर्ड्स का मेन मोटिव होता है आपको प्रिपेयर करना बोर्ड्स एग्जाम के लिए, ठीक है, आपको प्रिपेयर करना बोर्ड्स एग्जाम के लिए। तो अगर आपकी स्ट्रैटेजी थोड़ी सी भी इधर उधर हो रही है तो बस जैसी स्ट्रैटेजी आप बोर्ड एग्जाम्स के लिए फॉलो कर रहे हो वैसे ही स्ट्रैटेजी आपको अपने प्री बोर्ड्स एग्जाम के लिए फॉलो अप करनी है, ठीक है। कुछ नहीं करना एक्स्ट्रा, जैसे आप बोर्ड्स के प्रिपेयर कर रहे हो वैसे ही प्री बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर करना है। इतना ज़्यादा टेंशन, प्रेशर कुकर बना करके दिमाग को पढ़ाई नहीं करने की होती है, ठीक है। प्रेशर कुकर नहीं है हमारा दिमाग, ठीक है, कि प्रेशर कुकर की तरह भरते जाओ भरते जाओ भरते जाओ और एक टाइम पे आके विसल मार देगा खतरनाक तरीके से और सब चला जाएगा बाहर, ठीक है। तो ये नहीं करने का है हमको, समझे कि नहीं, ये नहीं करने का है। करना क्या है हमको, जैसी स्ट्रैटेजी प्री बोर्ड्स के लिए फॉलो कर रहे हो, जिस टाइम पे जो सब्जेक्ट पढ़ रहे हो बस एग्जैक्टली वैसे ही पढ़ो, ठीक है। प्री बोर्ड्स में मेनली आप अपने टीचर्स के, जो टीचर्स ने आपको, आपकी देखो स्कूल में ही बनता है आपका प्री बोर्ड्स का पेपर, तो आपकी टीचर्स ने, स्कूल की टीचर्स ने जो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए हैं, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए हैं प्री बोर्ड्स के लिए फोकस ऑन देम, ठीक है। प्री बोर्ड्स के लिए तो specially focus on them only. जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं, क्वेश्चंस बताए हैं, डायग्राम्स बताए हैं, जो भी बताया फलाना ढिमकाना, बस उस पर फोकस करो प्री बोर्ड्स के लिए। देखो प्री बोर्ड्स का मेन मोटिव यही होता है आपको बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर करना। ये एक तरीके के मॉक एग्जाम्स होते हैं। क्या होते हैं ये? एक तरीके के मॉक एग्जाम्स होते हैं और यूजुअली टफर होते हैं आपके। देखो मॉक एग्जाम जो प्री बोर्ड्स के एग्जाम होते हैं ना, वो यूजुअली टफ आते ही आते हैं, क्योंकि स्कूल सेट कर रहा है और उनका मेन मोटिव यही रहता है कि आपको वो <clears throat> बोर्ड एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सके, ताकि आपको आता हो, हर एक चीज़ आता हो। देखो अगर आपकी टफ आएगी, टफ आएगा पेपर तो कहीं ना कहीं आप डर जाओगे, डर के आप वो सारे टॉपिक्स जो आपने नहीं पढ़े थे, लगता था कि बोर्ड्स में नहीं आएंगे लेकिन वो आ गए, है ना। तो इसी के, इन चीज़ों से बचने के लिए, इन चीज़ों के लिए आपको प्रिपेयर करने के लिए ही स्कूल आपका प्री बोर्ड्स का एग्जाम थोड़ा सा टफ बनाता है, उसका लेवल टफ बनाता है।
बस उसको प्रिपेयर करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके टीचर्स ने आपको बताए हैं, अभी तक तो सारा सिलेबस उन्होंने कंप्लीट कर ही दिया होगा। आपके दिवाली के बाद प्री बोर्ड स्टार्ट हो ही जाएंगे मोस्ट प्रोबेबली, बहुत सारे बच्चों के हो जाते हैं। तो बस उसकी स्ट्रैटेजी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे फोकस करो जो आपके टीचर्स ने बताए, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे फोकस करो जो आपके टीचर्स ने बताए, वो सारे डायग्राम्स पे फोकस करो जो आपके टीचर्स ने आपको इंपॉर्टेंट बताए हुए हैं, ठीक है। एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी है, सारा सिलेबस कंप्लीट करके नहीं जाना होता है प्री बोर्ड्स में। और मार्क्स खराब आ भी रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप बोर्ड्स में अच्छा नहीं करके आओगे, बस मार्क्स इसीलिए थोड़ा सा इधर उधर हो जाते हैं क्योंकि आपका मेन फोकस रहता है बोर्ड्स एग्जाम के ऊपर, आप बोर्ड्स के लिए पढ़ाई कर रहे होते हो, ठीक है। तो एकदम से वो जब प्री बोर्ड की स्ट्रैटेजी बीच में आ जाती है ना, तो आप दोनों को क्या करते हो, बैलेंस नहीं कर पाते हो, उन दोनों की प्रेप्स को, प्रिपरेशन को बैलेंस नहीं कर पाते हो, जिसकी वजह से डामाडोल हो जाती है हर एक चीज़, ठीक है। तो कुछ करना नहीं होता है, अलग से कोई स्ट्रैटेजी नहीं बनानी है, जो स्ट्रैटेजी आप बोर्ड के लिए यूज़ कर रहे हो वही आपको प्री बोर्ड्स के लिए भी यूज़ करनी है। बस प्री बोर्ड्स के लिए आपको करना क्या है, सारा सिलेबस कंप्लीट करके नहीं जाना है। सेवेंटी परसेंट हुआ है, अच्छी बात है, बहुत सही बात है, ठीक है। बस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे फोकस करो जो टीचर्स ने बताए हैं। रेस्ट थर्टी परसेंट जो आपका सिलेबस बचता है उसको इग्नोर मत करना, ये मत सोचना कि प्री बोर्ड्स में नहीं आया या प्री बोर्ड्स में आ रहा है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे। वो रेस्ट थर्टी परसेंट को और अच्छे से प्रिपेयर करना अपने बोर्ड्स एग्जाम के लिए, क्योंकि मेन मोटिव होता है आपका बोर्ड एग्जाम। और सारा दिन गाते रहते हो कि मैम मॉक टेस्ट करा दो, मॉक टेस्ट करा दो, मॉक टेस्ट पेपर देना है। तो भाई अब जब बोर्ड आपका, आपका स्कूल फ्री में आपके मॉक टेस्ट पेपर करा रहा है, जहाँ पे फीस दी है उस फीस को पूरा वसूलो तो सही। इतने सारे वो प्री बोर्ड्स करवा करके आपके मॉक टेस्ट पेपर करवा रहे हैं, तीन घंटे का आपको टाइम दे करके आपका टाइम मैनेजमेंट इश्यूज जो आप फेस करते हो अपने एग्जाम में, जिसकी वजह से पेपर छोड़ करके चले आते हो, वो फेस करने के चक्कर में आपकी प्रैक्टिस करवा रहे हैं, तो क्यों नहीं प्रैक्टिस कर रहे हो भाई? किस बात का इंतजार कर रहे हो तुम लोग, ठीक है, किस बात का इंतजार कर रहे हो इस चीज़ के लिए? तो जब आपकी वो चीज़ें करवा रहा है तो क्यों इतना सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन कर रहे हो? और मैटर बताएं तब करते हैं आपके मार्क्स, प्री बोर्ड्स के marks as it is matter नहीं करते, मैटर बस तब करते हैं जब आपके स्कूल वाले, ये स्कूल के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपके प्री बोर्ड्स के मार्क्स को एज अ इंटरनल असेसमेंट ले रहा है कि नहीं ले रहा है। तो मेरा तो यही सजेशन रहेगा कि प्री बोर्ड्स को भी बहुत सीरियसली लो, उस, उसकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से करो, जिसके लिए आपका वेदांतु हमेशा से हेल्प करने वाला है। तो बस कुछ करना नहीं है, वन शॉट वीडियोस चेक कर लो, पी वाई क्यूज़ के क्वेश्चंस जो हम लोगों ने ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं उनके सेशंस को चेक करो, सैम्पल पेपर के क्वेश्चंस जो आपकी सीबीएसई बोर्ड ने रिलीज किए तो उन तक का सोल्यूशन अवेलेबल है, एडिशनल प्रैक्टिस पेपर का सोल्यूशन अवेलेबल है। तो भाई उन सबको जा करके देखो और सब कुछ अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। जब ये सब चीज़ें प्रैक्टिस हो ही जाएंगी तो भाई प्री बोर्ड्स के लिए भी अच्छे नंबर आने वाले हैं, और अल्टीमेटली जब प्री बोर्ड्स में अच्छे नंबर आएंगे तो बोर्ड्स में अच्छे आने ही वाले हैं, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, अपने आप के सेल्फ, अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को डाउन मत करो। Get up, keep believing yourself and अच्छी सी स्ट्रैटेजी के साथ, टाइम टेबल के साथ जो बोर्ड्स के लिए फॉलो कर रहे थे वही प्री बोर्ड्स के लिए करो, ठीक है। और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इतना ज़्यादा प्रोक्रेस्टिनेशन करोगे, इतना ज़्यादा अपने सेल्फ डाउट करोगे ना तो आती हुई चीज़ भी गड़बड़ करके चले आओगे, ठीक है। तो भाई आपके लिए एक प्यारा सा सरप्राइज है कि आपके अपने favourite master teachers Janu sir, Harsh sir, Vinay sir आप सबसे मिलने आ रहे हैं वेदांतु की भारत यात्रा में। क्यों आ रहे हैं मैम? भाई क्यों आ रहे हैं? क्या तुम लोगों को मिलना था ना उनसे, तुम लोगों से मिलने के लिए ही आ रहे हैं भाई। इतना अच्छा गाइडेंस और सपोर्ट वो तुमको दे सकते हैं तो किसका इंतजार कर रहे हो तुम लोग? जानना है कि कहाँ और कैसे मिल सकते हो उनसे, ठीक है। तो बताती हूँ कहाँ और कैसे मिल सकते हो। आप मिल सकते हो आज के दिन पे ही 28 अक्टूबर बेंगलुरु में एचएसआर लेआउट में वेदांतु का ऑफिस है, जहां पे आज 6 पीएम पे आप उनसे मिल सकते हो। कल आप उनसे 29 ऑफ अक्टूबर पुणे में मिल सकते हो, जिसका वेन्यू भी टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दिया जाएगा और यूट्यूब चैनल पे भी उसका वेन्यू आपको अवेलेबल रहेगा। और साथ साथ में फोर्थ और फिफ्थ नवंबर को आप उनसे न्यू दिल्ली में मिल सकते हो। तो कुछ करना नहीं है आपको, गूगल फॉर्म का एक लिंक है वो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, उसको क्लिक करो, सारी डिटेल्स फिल करो, एक मस्त चमकता हुआ इन्विटेशन कार्ड आपके पास आ जाएगा, जिसको लेकर के सर से मिलने के लिए आ जाना बस। और जितने भी डाउट्स मन में होते हैं ना कि मैम इसको कैसे पढ़ें, उसको कैसे पढ़ें, कैरियर में क्या करना है, आगे क्या करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, सब पूछ सकते हो उनसे, सब आपकी हेल्प ही करने वाले हैं। तो मेक श्योर करना कि आप गूगल फॉर्म का लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है उसको फिल आउट कर दो और अपने प्यारे सारे टीचर्स से मिलने के लिए रेडी हो जाओ। और प्री बोर्ड्स को मार्क्स इंप्रूव करने के लिए कुछ नहीं करना है, पूरी स्ट्रैटेजी वही बोर्ड्स वाली ही फॉलो करनी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे ध्यान दो, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे ध्यान दो, इंस्ट्रक्शंस पे ध्यान दो। मॉक टेस्ट पेपर जब लगाते हो तो अच्छे से तीन घंटे प्रॉपर बैठ करके उनको लगाओ ताकि टाइम मैनेजमेंट के इश्यूज आपके ठीक हो जाएं, ठीक है। तो अगर पूरा सेशन हेल्पफुल लगा हो तो ज़रा फटाक से एक थम्स अप दे दो सेशन को, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। और अगर ऐसे ही अमेजिंग सेशन के टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन और अपडेट चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक भी आपके सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। और अगर आपको मुझे फॉलो करना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, खुशबू डैश भाटिया मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है। तो फिर मिलेंगे चलते चलते ऐसे ही नेक्स्ट अमेजिंग सेशन में। तो बाय एंड टेक केयर।